दोस्तों कैसे आप सभी, आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे। ऑटो एक्सपो 2020 में बहुत सारे गाड़ियाँ शोकेस की गई थी इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री की। हालांकि ये इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री का ही ऑटो एक्सपो था। वहाँ पे एक कंपनी है जिसका नाम है बर्ड इलेक्ट्रिक कंपनी, जिन्होंने एक गाड़ी शोकेस किया था जो कि सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन का पॉइंट बना हुआ था, जिसका नाम था BIRD ES1+। और ये बहुत अच्छी दिखने वाली गाड़ी है, स्कूटर बोल सकते हो, रेट्रो लुक के साथ इलेक्ट्रिक गाड़ी देखने को मिलती है। हालांकि इसकी प्राइसिंग भी काफ़ी कम होने वाली है, बजट गाड़ी होने वाली है, Range भी अच्छी खासी दे देती है, लुक भी बहुत अच्छा है, लोड कैरिंग कैपेसिटी भी बहुत अच्छी है, रिमूवेबल बैटरी है। जब ये सारी चीज़ें आपको किसी गाड़ी में सुनने को मिलता है तो आप क्या सोचते हो कि ऐसी गाड़ी मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। और इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री में अगर आपको सारी चीज़ें टॉप नॉच मिलती है और कम Price में मिलती है तो आदमी वहाँ पे ऑटोमेटिकली शिफ्ट हो जाता है। वैसे ही आपको देखने को मिलेगी बर्ड की ES1+ Electric Scooter। अगर मैं बात करूँ ये कंपनी के बारे में, ये स्टार्टअप कंपनी है जो कि बहुत जल्द अपनी एक इलेक्ट्रिक स्कूटर लाने वाले हैं। इस गाड़ी के डिटेल कवर करने से पहले आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है, उसके साइड में जो बेल आइकन है उसको दबा देना, नहीं तो ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो से वंचित रह जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेल, अगर मैं बात करूं BIRD ES1+ के बारे में, इसको शोकेस किया गया था 2022 के ऑटो एक्सपो में एंड तब से लोग सोच रहे हैं कि ये गाड़ी अभी तक क्यों नहीं आई इंडिया में, जबकि अभी तक आ जानी चाहिए थे। जब इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री इतना हाई पे चल रही है, हर कोई कंपनी अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी लॉन्च करने जा रही है, तो ये कंपनी कब लॉन्च करेगी? वेल, इनके सीईओ की तरफ से एक छोटा सा अपडेट ये है, ये 2022 के फर्स्ट क्वार्टर में लाने वाले हैं। फिलहाल अभी ये फंडिंग फेस में है, इस कारण से इन्होंने अभी तक इसके ऊपर कोई अपडेट नहीं दिया है, लेकिन 2022 के फर्स्ट क्वार्टर में आपको इसके अपडेट मिल जाएंगे इंडियन मार्केट में। अब बात करते हैं सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे स्टार्टअप कंपनी है तो ज़्यादा आप एक्सपेक्ट ना करें, थोड़ा टाइम लगता है कोई भी कंपनी को सेटल डाउन होने में, क्योंकि कोई सपोर्ट नहीं होता, खुद की मेहनत से ही सब कुछ करना पड़ता है, तो ये टाइम ज़रूर लगेगा लेकिन आ ज़रूर जाएगी ऑन ट्रैक। यहाँ पे इस गाड़ी में लेग स्पेस बहुत अच्छा दिया गया है, साथ ही साथ हब मोटर मिलता है। Yes, no mid side motor, hub motor, क्योंकि पहले ही बोल चुका हूँ budget oriented stylish looking scooter है। फ्रंट का जितना अच्छा लुक है, साथ ही साथ रियर एंड भी बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है। यहाँ पे जो मेन चीज है वो रियर एंड का लुक है। टेल लाइट बेस्ट देखने को मिलता है, ऑल एलईडी सेटअप है, चाहे हेडलाइट हो, चाहे इंडिकेटर है, चाहे टेल लाइट हो, पूरा एलईडी सेटअप देखने को मिलता है। फ्रंट एंड रियर में disc brake, telescopic fork front में रियल डुअल सस्पेंशन मिलता है, एल्यूमिनियम स्विंग आर्म देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी की टॉप स्पीड की तो ज्यादा नहीं है, फिर भी एडिक्वेट है, 50 किलोमीटर पर आवर। तो इस गाड़ी को चलाने में आपको लगेगा लाइसेंस।
25 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा की स्पीड है तो ही आपको लाइसेंस लगता है, अदरवाइज नहीं लगेगा। इस स्कूटर का ड्राइव वेट है 62 केजी। सीट हाइट की बात की तो इसका मैं सीट हाइट में एमएम में बताऊंगा, 1087 एमएम का सीट हाइट है। यहाँ पे जो Range है वो एक एडिक्वेट Range आपको देखने को मिलती है 60 to 70 kilometre with a single charge. यहाँ पे जो अगर चार्जिंग टाइम की बात करूँ तो यहाँ पे 5 से 6 घंटे में नॉर्मल चार्जर से चार्ज होती है, लेकिन यहाँ पे जो फास्ट चार्जर यूज़ करते हैं तो यहाँ पे 4 घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी ये स्कूटर की बैटरी। प्राइसिंग की बात करो तो यहाँ पे इस गाड़ी का Price, जब कंपनी की सीईओ ने इसको शोकेस किया था ऑटो एक्सपो में तो उन्होंने कहा था 60,000 का इसका Price होगा और इसमें स्टेट सब्सिडी भी लगेगा अगर जब तक हम लॉन्च करते हैं, अगर तब तक स्टेट सब्सिडी है तो। तो स्टेट सब्सिडी लगने के बाद ऑलमोस्ट समझ लो 45,000 की ये गाड़ी पड़ेगी, जो कि मेरे को सही लगी डिज़ाइन वाइज, क्योंकि 45,000 अगर के Price में देखेंगे या 60,000 के Price में देखेंगे, गाड़ियों में उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं होती, फाइबर काफ़ी लो क्वालिटी का होता है, बॉडी उतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन इसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है। इवन काफ़ी लोगों ने तारीफ भी की थी ऑटो एक्सपो में, जो लोग इन्वाइटेड थे उन लोगों ने ये चीज़ बताई है। साथ ही साथ यहाँ पे Feature लोडेड तो है ही है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन दिया गया है, ट्यूबलेस टायर दिया गया है, लिथियम आयन बैटरी है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, जियो फेंसिंग एंड बाकी जो जो होता है लाइक रिवर्स असिस्ट, और आपको क्रूज कंट्रोल नहीं मिलता है क्योंकि वैसे भी ज़्यादा हाई एंड गाड़ी नहीं है तो क्रूज कंट्रोल नहीं मिलेगा, बाकी सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। देखा जाए तो गाड़ी बहुत अच्छी है, आपका क्या मानना है? And next year first quarter में ये गाड़ी आने वाली है, BirdElectricES1+ Scooter. आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, नहीं तो सब्सक्राइब करना, अच्छा तो प्लीज़ शेयर करना। मिलता है अगले वीडियो में, जय हिंद।